हाय एवरीवन, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। सो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे कि हम groww app में demat account kaise banaye हैं। दोस्तों, अगर आप भी शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हो, शेयर मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करके ट्रेडिंग करना चाहते हो, म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हो, तो आपको इस वीडियो को पूरा स्टेप बाय स्टेप वॉच करना है। आज के इस वीडियो में हम स्टेप बाय स्टेप डिस्कस करेंगे कि हम groww app में नया अकाउंट kaise banaye हैं और हम कैसे अकाउंट को वेरीफाई करते हैं विथ प्रूफ। तो आइए चलिए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट किए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो groww app में नया अकाउंट बनाने के लिए गाइज आपको अपने फ़ोन में groww app को इंस्टॉल कर लेना है। तो इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे आपको प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ पे अपने फ़ोन का रिकॉर्डिंग यहाँ पे ऑन कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम कर लेते हैं प्ले स्टोर को ओपन। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे सर्च में लिखना है ग्रो। groww app लिख के सर्च कर देंगे। सर्च करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे ऊपर में ही शो हो जाएगा, आपको इस वाले ऐप को इंस्टॉल कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे इंस्टॉल कर लेता हूँ। इंस्टॉल करने के बाद आपको इसको ओपन कर लेना है। तो हम यहाँ पे ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे आपके फ़ोन में जो भी ईमेल आईडी लॉगिन होगा वो सभी यहाँ पे शो हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे जिस भी ईमेल आईडी से आपको groww app में अकाउंट बनाना है आपको सिंपली सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जो भी परमिशन मांग रहा है आपको सबको अलाउ कर देना है, ठीक है। परमिशंस को अलाउ करने के बाद आपको यहाँ पे आपका फ़ोन नंबर पूछा जाएगा। तो आप जिस भी फ़ोन नंबर से groww app में अकाउंट बनाना चाहते हो आपको उस नंबर को यहाँ पे डाल देना है। तो हम यहाँ पे डाल दिए हैं। नंबर डाल के सिंपली आपको यहाँ पे क्लिक करना है कंफर्म के ऑप्शन पे। देखो आपको नीचे में कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करना है। कंफर्म के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी जाएगा, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे डाल देना है। ओटीपी वेरीफाई करने के बाद आपको यहाँ पे 4 डिजिट का एक एम पिन सेट कर लेना है, पिन सेट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे सेट कर लेता हूँ और फिर से यहाँ पे पिन को कंफर्म कर लेना है। पिन कंफर्म करने के बाद आपको कुछ इस प्रकार से ऑप्शन शो होगा। यहाँ पे आपको परमिशंस को अलाउ करना है, यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है अलाउ परमिशंस के ऑप्शन पे। यहाँ पे नीचे में जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको फिर से अलाउ कर देना है। अलाउ आपको जो भी परमिशन मांग रहा है आपको सबको अलाउ कर देना है। आपको जो भी परमिशन मांग रहा है आपको अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपका जो है सिम वेरीफाई हो जाएगा, आपका फ़ोन वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे पूछा जा रहा है कि आपके फ़ोन नंबर से जो भी बैंक अकाउंट वेरीफाई है, आपके नंबर से जो भी बैंक अकाउंट रजिस्टर है, उस बैंक को यहाँ पे ऐड करना है, यानी कि आपको यहाँ पे सर्च करना है। तो आपका यहाँ पे जो भी बैंक है आपको यहाँ पे सर्च कर लेना है। यहाँ पे सर्च योर बैंक के ऑप्शन पे क्लिक करके आपको सर्च कर लेना है। तो हम यहाँ पे सर्च कर लेते हैं।
सर्च करने के बाद बैंक अकाउंट यहाँ पे वेरीफाई हो जाएगा, आपका अकाउंट जो है वो सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे अपना पैन नंबर डालना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे अपना पैन नंबर डाल देते हैं। जैसे आप पैन नंबर डालोगे पैन कार्ड यहाँ पे ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से सिंपल आएगा कि क्या आपका ये पैन कार्ड सही है, तो आपको यहाँ पे कर देना है यस कंफर्म, यहाँ पे क्लिक करेंगे, ठीक है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे ऑक्यूपेशन का ऑप्शन मिलेगा, यानी कि आप काम क्या करते हो। अगर आप स्टूडेंट हो तो यहाँ पे आपको स्टूडेंट सेलेक्ट करना है, अगर आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हो तो प्राइवेट सेक्टर को सेलेक्ट करना है, अदरवाइज आप हाउसवाइफ हो तो आपको यहाँ पे हाउसवाइफ सेलेक्ट करना है। अगर आपका कोई प्रोफेशन है, जैसे कि होता है ना कोई एक्टर मतलब इन्फ्लुएंसर, तो इस तरह से आप सेलेक्ट कर सकते हो। कोई फार्मर होता है तो आप यहाँ पे फार्मर सेलेक्ट कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट करता हूँ स्टूडेंट, क्योंकि मैं खुद स्टूडेंट हूँ, तो हम यहाँ पे स्टूडेंट को सेलेक्ट करते हैं। और इतना करने के बाद आपको यहाँ पे details required to finish KYC, KYC करने के लिए आपको यहाँ पे दो ऑप्शन शो होगा, एक यहाँ पे मदर नेम और एक यहाँ पे फादर नेम। तो यहाँ पे आपको अपने फादर्स एंड मदर्स का नाम यहाँ पे एंटर कर देना है, तो मैं यहाँ पे कर देता हूँ। यहाँ पे आपको मदर्स का नाम और यहाँ पे फादर्स का नाम एंटर करके सिंपली क्लिक कर देंगे यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे। प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको इसको समझना पड़ेगा। यहाँ पे इसके कहने का मतलब है कि आपका एनुअल इनकम क्या है, तो आपका सालाना इनकम जितना है आपको यहाँ पे डाल देना है। जैसे कि कोई स्टूडेंट होता है तो उसका जो अर्निंग है वो साल का कुछ भी नहीं होता है, वो तो मतलब इन्वेस्ट ही करता है, वो पढ़ाई में खर्च ही करता है। तो आप जिस हिसाब से पैसा कमाते हो, साल में आप जितना पैसा कमा लेते हो उस हिसाब से आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे मैरिटल स्टेटस का ऑप्शन शो होगा, यानी कि इसके कहने का मतलब है कि आप शादीशुदा हो या नहीं हो, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। अगर आपका शादी हो गया तो यहाँ पे क्लिक करेंगे मैरिड के ऑप्शन पे, अगर आपका शादी नहीं हुआ है तो यहाँ पे सिंगल के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे। तो हम यहाँ पे कर लेते हैं सेलेक्ट। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ट्रेडिंग एंड इन्वेस्टमेंट प्रीफरेंसेस। इसके कहने का मतलब यहाँ पे ये हुआ कि आप ट्रेडिंग करना कितने दिनों से जानते हो, आपका यानी कि एक्सपीरियंस क्या है शेयर मार्केट में या म्यूचुअल फंड में, आपका एक्सपीरियंस कितना है, आप कितने दिनों से जानते हो इसके बारे में। तो अगर आप जानते हो तो आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हो एक ईयर दो ईयर। अगर आपको शेयर मार्केट के बारे में पता नहीं है, आपको ट्रेडिंग के बारे में कोई एक्सपीरियंस नहीं है, तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है नो एक्सपीरियंस, ठीक है। तो हम यहाँ पे कर देते हैं नो एक्सपीरियंस के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका जो आधार कार्ड है वो वेरीफाई होगा। तो यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है प्रोसीड टू के वाई सी के ऑप्शन पे यहाँ पे नीचे में। इतना करने के बाद ये यहाँ पे रीडायरेक्ट हो जाएगा यहाँ पे डीजी लॉकर एप्लीकेशन में, ये जो है सरकार का ऑफिशियल ऐप है। और इतना करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऑथेंटिकेट आधार, यहाँ पे तो क्लिक करेंगे सिंपली हम यहाँ पे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे ऑथेंटिकेट आधार के ऑप्शन पे, तो आपका यहाँ पे आधार नंबर जो भी है, आपके आधार कार्ड पे जो भी नंबर है वो आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। तो हम यहाँ पे कर देते हैं।
आधार नंबर एंटर करने के बाद सिंपली क्लिक करेंगे यहाँ पे नेक्स्ट के ऑप्शन पे। नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपके आधार कार्ड में जो भी फ़ोन नंबर रजिस्टर होगा उस पे एक ओटीपी जाएगा। यहाँ पे ओटीपी को डाल देना है यहाँ पे, तो हम ओटीपी को यहाँ पे डाल देते हैं। ओटीपी को डालने के बाद सिंपली आपको यहाँ पे गाइस सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करना है यहाँ पे, ठीक है। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो से तीन सेकेंड यहाँ पे वेट कर लेना है, ये यहाँ पे प्रोसेसिंग होगा। और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा डिजी लॉकर का, यहाँ पे आप डिजी लॉकर के पेज में यहाँ पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे। तो यहाँ पे आपको आपके डिजी लॉकर का जो भी पिन है आपको यहाँ पे एंटर कर देना है। तो हम यहाँ पे एंटर कर देते हैं। और यहाँ पे आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अगर आप डिजी लॉकर में पहले से अकाउंट नहीं बनाए हो तो आप यहाँ पे रजिस्टर कर सकते हो, ठीक है। अगर आप डिजी लॉकर में अकाउंट बना लिए हो तो यहाँ पे आपको डिजी लॉकर का जो भी पिन है वो यहाँ पे एंटर कर देना है। तो हम यहाँ पे कर देते हैं और यहाँ पे क्लिक कर देना है डन के ऑप्शन पे, पिन डाल के। डन के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको आपका डॉक्यूमेंट जो है वो फेंचिंग होगा, ठीक है। और यहाँ पे ऑटोमेटिकली सब कुछ वेरीफाई हो जाएगा। और यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से ऑप्शन मिलेगा। तो आपको यहाँ पे दो से तीन सेकंड वेट कर लेना है। वेट करने के बाद आपको यहाँ पे ऐसा ऑप्शन शो होगा, take a selfie for KYC. आपको यहाँ पे KYC करने के लिए आपको अपना यहाँ पे फोटो यहाँ पे कैप्चर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है सिंपली। यहाँ पे ये जो नीचे में लिख रहा है ओपन कैमरा, तो यहाँ पे ओपन कैमरा के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे यहाँ पे। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और यहाँ पे अलाउ कर देना है। अलाउ करने के बाद आपको यहाँ पे इस प्रकार से फ़ोन को आगे होल्ड करके रखना है, ठीक है। और यहाँ पे ये जो है वेरीफाई हो गया है। वेरीफाई होने के बाद यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से राउंड होगा, ठीक। और इतना करने के बाद गाइज आपको सिंपली क्लिक करना है प्रोसीड टू सिग्नेचर के ऑप्शन पे यहाँ पे, ठीक है। इतना करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे अपना साइन करना है। जैसे आप बैंक अकाउंट में साइन करते हो, जैसे आप कई बार होता है कि आप मतलब कहीं पे साइन करते हो, सेम उसी तरह से आपको साइन करना है। तो आपको साइन कैसे करना है, साइन करने के लिए आपको फ़ोन को कुछ इस प्रकार से हॉरिजॉन्टल कर लेना है, रोटेट कर लेना है, ठीक है। और आपको यहाँ पे उंगली से साइन कर लेना है, आप जैसे साइन करते हो वैसे आपको कर लेना है, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। साइन करने के बाद गाइज आपको यहाँ पे क्लिक करना है सबमिट के ऑप्शन पे। सबमिट के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन शो होगा। यहाँ पे आपको पूछ रहा है ऐड नॉमिनी, तो यहाँ पे सिंपली क्लिक करेंगे यहाँ पे ऐड नॉमिनी के ऑप्शन पे। आपको यहाँ पे नॉमिनी में नाम ऐड करना है। आप यहाँ पे फादर का नाम ऐड कर सकते हो या फिर मदर का नाम ऐड कर सकते हो। तो हम यहाँ पे ऐड नॉमिनी के ऑप्शन पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा टॉप पे nominee name, enter nominee full name. तो यहाँ पे आपको अपने फादर्स का या मदर्स का नाम एंटर कर देना है, आपको इसको स्किप नहीं करना है, ठीक है गाइस। तो हम यहाँ पे नॉमिनी का नाम ऐड कर देते हैं। नॉमिनी में आप यहाँ पे आपको क्लिक करना है, nominee is your select relation, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको मल्टीपल ऑप्शन मिल जाएगा, जैसे यहाँ पे वाइफ हो गई, हस्बैंड हो गया, सन हो गया। तो आपको यहाँ पे नॉमिनी में जिस किसी को भी ऐड करना है उसको सेलेक्ट कर लेंगे। तो हम यहाँ पे फादर को सेलेक्ट करते हैं और यहाँ पे फादर का जो भी नाम है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है। एंटर करने के बाद आपके फादर का यहाँ पे जो भी डेट ऑफ बर्थ है वो यहाँ पे एंटर करना है। डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा नॉमिनी आइडेंटिटी प्रूफ, यहाँ पे आपको क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे अपने फादर का आधार कार्ड हो गया, पासपोर्ट नंबर हो गया, पैन कार्ड हो गया, आपको यहाँ पे कोई एक ऑप्शन सेलेक्ट कर लेना है, कोई भी आइडेंटिटी कार्ड यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे आपको start typing enter nominee Aadhaar number, आपको यहाँ पे जो आधार नंबर सेलेक्ट किए होंगे या पैन कार्ड सेलेक्ट किए होंगे आपको यहाँ पे लिख देना है, आधार नंबर यहाँ पे एंटर कर देना है, ठीक है। आधार नंबर एंटर करने के बाद यहाँ पे कंफर्म आइडेंटिटी प्रूफ के ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो यहाँ पे नॉमिनी का सारा डिटेल्स यहाँ पे आ जाएगा। इतना करने के बाद यहाँ पे क्लिक करना है सिंपली नीचे में फिनिश नॉमिनी एडिशन। यहाँ पे जैसे आप यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपका यहाँ पे अकाउंट जो है वो सक्सेसफुली फिनिश हो जाएगा। बस आपको एक छोटा सा काम करना है, यहाँ पे आपको करना क्या है, नीचे में क्लिक करना है यहाँ पे प्रोसीड टू आधार ई साइन के ऑप्शन पे। इतना करने के बाद आपका अकाउंट जो है वो सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा, यानी कि ओपन खुल जाएगा। और यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है, यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन है, यहाँ पे आपको क्लिक करना है प्रोसीड के ऑप्शन पे। यहाँ पे प्रोसीड के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपको यहाँ पे groww app का यहाँ पे अकाउंट डिटेल शो हो जाएगा। यहाँ पे ये देखो अकाउंट ओपनिंग फॉर्म यहाँ पे शो हो जाएगा, आप इसे रीड कर सकते हो, ठीक है। अगर आप चाहो तो इसे, अगर आपको लगता है कि कहीं पे मैं मिस्टेक किया तो आप इसे सही कर सकते हो, अदरवाइज आपको यहाँ पे क्लिक करना है सिंपली। यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा नीचे में यहाँ पे साइन नाउ का, तो यहाँ पे क्लिक करेंगे। साइन नाउ के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे दो से तीन सेकेंड वेट करना है। वेट करने के बाद यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन शो होगा, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना है यहाँ पे, और यहाँ पे आपका जो भी आधार कार्ड नंबर है वो आपको यहाँ पे एंटर करना है, ठीक है गाइज। तो मैं यहाँ पे एंटर कर लेता हूँ और आपको यहाँ पे इसको टिक कर देना है, ठीक। टिक करने के बाद यहाँ पे आपको सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करना है। सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे आपके आधार कार्ड में जो भी फ़ोन नंबर रजिस्टर्ड है उस पे एक ओटीपी आएगा, तो यहाँ पे ओटीपी को यहाँ पे एंटर कर देना है। ओटीपी को एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे। यहाँ पे जैसे आप वेरीफाई ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक करोगे तो आपका जो है डीमेट अकाउंट सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा, डॉक्यूमेंट साइन सक्सेसफुली यहाँ पे हो जाएगा। अब आपको यहाँ पे कुछ इस प्रकार से ऑप्शन शो होगा, आपके फ़ोन पे एक ओटीपी भी आ जाएगा कि हाँ आपका groww app में जो है अकाउंट सक्सेसफुली क्रिएट हो गया है। तो मैं आपको यहाँ पे नया प्रोसेस दिखा देता हूँ। इतना करने के बाद यहाँ पे आपको सिंपली क्लिक करना है लिंक आधार एंड पैन के ऑप्शन पे। यहाँ पे अगर आपका आधार कार्ड पैन कार्ड पहले से लिंक है तो यहाँ पे I have already link के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करना है। तो हम यहाँ पे क्लिक करते हैं। इतना करने के बाद आपका अकाउंट जो है वो सक्सेसफुली खुल जाएगा, यानी कि ओपन हो जाएगा। ये देखो आपको यहाँ पे आपका अकाउंट जो है ओपन हो गया है कुछ इस प्रकार से। और यहाँ पे गाइज आपको एक ऑप्शन मिलेगा, ये देखो यहाँ पे you will be already to invest in stock in 48 hours. यहाँ पे आपका अकाउंट जो है वो वेरीफाई होने में कम से कम दो दिन लेगा, यानी कि आपको यहाँ पे 48 घंटा का मतलब यहाँ पे दो दो दिन यहाँ पे लेगा और आपका अकाउंट जो है वो वेरीफाई हो जाएगा। अकाउंट वेरीफाई होने के बाद आप यहाँ पे इन्वेस्ट कर सकते हो स्टॉक मार्केट में, म्यूचुअल फंड में आपका अकाउंट पहले वेरीफाई होगा। तो इस तरह से बिल्कुल आसानी से आप भी groww app में नया अकाउंट बना सकते हो और उसमें आप ट्रेडिंग कर सकते हो, यानी कि अच्छा खासा पैसा अर्न कर सकते हो। ये मनचाहा आप इसमें मनचाहा पैसा अर्न कर सकते हो। तो चलिए तब तक के लिए बाय बाय, फिर मिलते हैं नए वीडियो में। Thank you.